So hey guys welcome back to another video. तो फाइनल दोस्तों, काफ़ी इंतजार के बाद Realme GT 2 series का officially India launch date confirm हो गया है। जी हाँ दोस्तों, ये स्मार्टफोन 7 अप्रैल को लॉन्च किए जाएंगे। और वैसे देखा जाए तो इस सीरीज में दो डिवाइस को चाइना मार्केट में लॉन्च किया गया था, जिसमें Realme GT 2 और Realme GT 2 Pro smartphone था। बट अब ये देखना है कि इंडिया में दोनों स्मार्टफोन लॉन्च होगा या सिर्फ Realme GT 2 Pro। And यहाँ पे इसकी कंप्लीट स्पेसिफिकेशन हमारे पास आ चुकी है। तो आज इस वाली वीडियो में Realme GT 2 Pro की स्पेसिफिकेशन और इंडिया प्राइस के बारे में बात करेंगे। और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हम ऐसे ही टेक वीडियो आपको फ्यूचर में दे सके। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके परफॉर्मेंस के बारे में। तो इसमें आपको मिलने वाला है स्नैपड्रैगन 8 जनरेशन 1 का पावरफुल 5G चिपसेट, जो कि अपने आप में ही काफ़ी अच्छा प्रोसेसर और काफ़ी कमाल की परफॉर्मेंस दे देगा। हालांकि इसमें आपको हीटिंग का इशू देखने को मिलेगा, लेकिन इसमें stainless steel vapour cooling system लगा होगा, तो यहाँ पर हीटिंग कम देखने को मिलने वाली है। एंड ये क्वालकॉम का अब तक का सबसे पावरफुल और लेटेस्ट चिपसेट है। और स्टोरेज यहाँ पर आपको eight one twenty eight, eight two fifty six and twelve two fifty six G B तक का रैम और स्टोरेज वेरिएंट देखने को मिलेगा। L P D D R five RAM और स्टोरेज टाइप के लिए U F S three point one का सपोर्ट मिलने वाला है। एंड इस डिवाइस में आपका गेमिंग एक्सपीरियंस नेक्स्ट लेवल तक का होगा। और ये out of the box Android 12 के साथ Realme UI 3.0 पर रन करेगा। तो परफॉर्मेंस वाइज काफ़ी तगड़ा स्मार्टफोन होने वाला है। डिस्प्ले की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको एक Samsung E4 super AMOLED display देखने को मिलेगी, जो कि 2K रेजुलेशन के साथ आएगा, जहाँ पर डिस्प्ले का साइज 6.7 इंचेस का होगा, जिसके साथ मिलने वाला है 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। और ये एक LTP वाली डिस्प्ले होगी, जिसमें मिलेगा गोरिल्ला ग्लास विक्टस की प्रोटेक्शन। तो overall display wise clear smartphone होगा। वहीं फ्रंट साइड में एक सिंगल पंच होल जो कि टॉप लेफ्ट कॉर्नर में दिया जाएगा, जिसके अंदर 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलने वाला है। चलिए और बात कर लेते हैं इसके कैमरे के बारे में। तो इसके रियर साइड में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जिसका मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का होगा, जिसमें Sony I M X seven double six sensor use किया जाएगा विथ ओ आई एस के साथ। अगेन 15 मेगापिक्सल का ultra wide angle lens 150 degree of view के साथ एंड 3 मेगापिक्सल का माइक्रोस्कोपिक सेंसर देखने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर कैमरा सेटअप काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। बाकी बैटरी और चार्जिंग की बात करते हैं तो इसके अंदर 5000 एम एच की बैटरी देखने को मिलेगी और इसको चार्ज करने के लिए 65 वाट के फास्ट चार्जर का सपोर्ट मिलने वाला है। बेसिक फीचर की बात करते हैं तो इसमें आपको in display fingerprint scanner, stereo speaker and type C port का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। फाइनली बात कर लेते हैं इसके लॉन्च डेट और प्राइस की। तो ये स्मार्टफोन 7 अप्रैल को लॉन्च किया जाएगा और दोस्तों इसकी बेस्ट रेंज की प्राइस अराउंड 42,000 से लेकर 48,000 के आसपास देखने को मिल सकती है। और वैसे आपको क्या लगता है ये स्मार्टफोन की प्राइस कितनी हो सकती है, कमेंट में बताइएगा ज़रूर। और ये भी बताइएगा कि आप लोग इस स्मार्टफोन के लिए एक्साइटेड हो। इसके अलावा अगर आपका और कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हो। बस इतना ही था इस वाली वीडियो के लिए। आई होप वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।